अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, Chai Ke Saath ऐसी क्रिस्पी क्रंची शक्कर वाली खारी सभी ने बड़े शौक़ से खाई होगी। तो इस खारी को बनाने का पूरा प्रोसेस मैं आज आपको बताऊंगी। बेकरी से अच्छी खारी बनेगी, इसकी गारंटी है। तो रेसिपी को ट्राई करें और पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें। ये देखिए कितनी क्रिस्पी खारी बनी है हमारी। इसे बनाकर ना आप पूरे हफ्ते से दस दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसे बनाने का तरीका बता देती हूँ आपको। तो यहाँ पर इसे बनाने के लिए मैंने डालडा घी लिया है और यहाँ पर हमें घी की ज़रूरत होगी। तो इस तरह का गाढ़ा सा घी चाहिए हमें, पतला वाला जो घी आता है वो नहीं चाहिए, इसी तरह का गाढ़ा घी लेना है आपको। तो यहाँ पर मैं एक कप से बनाना आपको बताऊँगी, क्योंकि मैं भी यहाँ पर पहली बार ट्राई कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर पहले एक कप से आपको बनाना बताऊँगी। तो इस तरह का देखिए दानेदार घी होना चाहिए और गाढ़ा सा घी होना चाहिए। यहाँ पर गैस पर मैंने कढ़ाई को रख दिया है और इसमें ये घी हमने डाल देना है। घी को डाल देंगे और हाई फ्लेम करके हमने ना घी को मेल्ट होने देना है। घी मेल्ट हो चुका है तो इसे हमने ना तेज़ गर्म कर लेना है, क्योंकि हर घी में जो है एक स्मेल होती है, तो ये स्मेल इसकी ख़त्म हो जाए यहाँ तक हमने इसे गर्म करना है। ठीक है, इसे गर्म कर लिया मैंने, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और इसे मैंने उतार लिया चूल्हे से और इसे ठंडा कर लिया है। देखिए इस तरह से ठंडा हो जाना चाहिए, क्योंकि हमने इसमें बर्फ़ डालने वाले हैं। ये जो हम इसकी मार्जरीन बनाने वाले हैं तो इसके लिए हमें बर्फ़ की ज़रूरत होगी। तो अगर गर्म और ये रहेगा ना घी और इसमें हम बर्फ़ डालेंगे ना तो इसके छींटे उड़ेंगे, तो इससे आपके चेहरे पर भी उड़ सकते हैं, हाथ भी जल सकता है आपका। तो इसलिए आपने पूरी तरीके से इसे ठंडा कर लेना है, फिर इसमें बर्फ़ डालना है। फिर उसके बाद मैंने इसमें आधा लीटर पानी भी ऐड किया है और इसे हमने अच्छे से चलाना है। तो हम इसमें जैसे ही बर्फ़ डालेंगे और पानी डालेंगे, पानी भी एकदम चिल होना चाहिए, एकदम ठंडा पानी, नॉर्मल पानी नहीं चाहिए, एकदम चिल्ड पानी चाहिए। तो जैसे ही हम इसमें डालेंगे ना तो ये देखिए इस तरह से घी जमने लग जाएगा। तो घी जमकर इस तरह से देखिए सख्त सा हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें बर्फ़ लगाया है, बर्फ़ डाल दिया है, तो इसके लिए घी जो है एकदम सख्त हो जाएगा। तो इसे हमने अच्छे से चला लेना है कि जहाँ जहाँ भी घी होगा तो वो इस तरह से सख्त हो जाए। ठीक है, तो देखिए ये सारा हो गया है। तो बस अब हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा पाँच दस मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देंगे कि इसमें जो बर्फ़ है वो बर्फ़ मेल्ट हो जाए। और इसे देखिए मैंने इस तरह से साइड में कर लिया है सारा। तो साइड में कर लेंगे और फिर इसे हमने निचोड़ना है, हाथों में लेकर दबा दबा कर निचोड़ना है। तो हमारे हाथों में जितना आएगा उतना लेंगे और इसे इस तरह से एकदम दबा दबा कर इसे हमने निचोड़ना है। और एक यहाँ पर मैंने बॉल ले लिया है, उसमें सारा हमने रखते जाना है। तो पानी इसमें बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, वरना क्या होगा ये जल्दी से ख़राब हो जाएगी। अगर आप इसे स्टोर करना चाहती हैं, रखना चाहती हैं, तो आपने इसका पानी बिल्कुल निकालना है। और पानी रहेगा ना तो आप इसे बराबर बना भी नहीं पाएंगे, तो इसका पानी निकलना बहुत ही ज़रूरी है। तो सारा पानी इसका हमने निचोड़ लेना है, निकाल लेना है और इस तरह से एक बॉल में रखते जाना है।
तो पानी अगर रहेगा ना तो ये ख़राब भी हो सकती है और इसमें स्मेल सी आ जाएगी एक। तो यहाँ पर देखिए, और जब हम इसे दबा रहे हैं ना तो देखिए घी था लेकिन हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, इस तरह से हो गया है। तो एक छोटा सा टुकड़ा देखिए बर्फ़ का आ गया है, निकाल लेंगे इस तरह से। तो हमें कुछ इसे कुछ घंटे दो घंटे के लिए बिल्कुल रखना नहीं है, उसी वक्त हम इसे बना सकते हैं, ठीक है। बस पाँच से दस मिनट हमने वेट करना है कि बर्फ़ पिघल जाए, क्योंकि अगर हम इसे ज़्यादा देर के लिए रख देंगे ना तो क्या होता है, घी जो है वापस अपनी हालत में आ जाता है और जो कि फिर से एकदम सॉफ्ट हो जाता है और बनाना मुश्किल हो जाता है। तो जब ये एकदम ठंडा ठंडा हो ना तभी आपने ये करना होगा। तो जब ये ठंडा रहेगा ना तो घी भी इस तरह का सॉलिड सा रहेगा, तो आप इसे आराम से बना सकते हैं, इस तरह से निकाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारा निकाल लिया है। अब ये जो है ना एकदम सख्त सा हो गया है, तो इसे हमने हाथों से इस तरह से फोड़ लेना है। इसके अंदर गुठलियाँ हो गई हैं, तो इसे हमने हाथों से फोड़ना है और इसे एकदम मैश करना है अच्छे तरीके से। तो मैंने इसे एक प्लेट में ले लिया है। तो इसके लिए खुले मुंह का बर्तन इस तरह का चाहिए, ये बॉल में नहीं हो पा रहा था। हमने इसे इस तरह से मैश करना है और इसके अंदर ना बारीक बारीक सी गुठलियाँ हो जाती हैं, तो गुठलियों को हमने ख़त्म करना है। इस तरह से अच्छे से मैश करना है। तो दो तीन मिनट आपको इस तरह से लग जाएगा। तो इससे ना क्या होगा, एकदम अच्छा क्रीमी सा हो जाएगा ये। खूब अच्छे से इसे मैश करना होगा, एकदम क्रीमी सा हो जाए, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। तो देखिए मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से मसल लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक पॉलीथीन एक डब्बे में लगा दी है और इसके अंदर हमने ना इसे डाल देना है, सारा सारा हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरह की प्लास्टिक या तो फिर आप बटर पेपर भी रख सकते हैं, और अगर डब्बे में भी अगर आप ऐसे ही डालना चाहें तो डाल सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे सारा इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से सेट कर लेना है और इसे ना हम अच्छे से इस तरह से प्लास्टिक से रैप कर देंगे। तो इस तरह से करने के बाद में ना हम चम्मच से इसे हाथों से दबाएंगे और ताकि अच्छे से सेट हो जाए। देखिए इस तरह से हाथों से दबा लेंगे कि अच्छे से ये सेट हो जाए, चम्मच से कर देंगे। तो इसे ना आप महीनों तक रख सकते हैं। आप इसे बनाकर एक बार ज़्यादा बनाकर इसे फ्रिज में रख सकते हैं। ऊपर फ्रीज़र में आपने रखना होगा और जब भी आपको यूज़ करना हो आप इसे निकाल लें और इसमें से जितना हिस्सा आपको चाहिए उतना कट करके आप निकाल लें और फिर बाकी का वापस से आप फ्रिज में रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे ये कर लिया है, सेट कर लिया है। अब इसे ढक्कन बंद कर देंगे और इसे मैं फ्रिज में रखने वाली हूँ थोड़ी देर के लिए, आधे एक घंटे के लिए मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। अब यहाँ पर डो बनाने के लिए मैंने आधा कप पानी ले लिया है, उसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और एक चम्मच मैंने यहाँ पर पाउडर शुगर भी डाल दी है, शक्कर भी आप डाल सकते हैं, और एक चम्मच ऑयल डाल देना है हमें और इसे अच्छे से घोल लेना है, शक्कर को मेल्ट कर लेना है हमें। तो यहाँ पर देखिए शक्कर मैंने यहाँ पर इसलिए पाउडर शुगर ही इस्तेमाल की थी। तो यहाँ पर एक कप मैदे से मैं बनाने वाली हूँ, तो इसे एक कप मैदा मैंने डाल दिया है और इसे अच्छे से गूंद लेना है हमें। देखिए अच्छे से मुक्की लगाकर हमने गूंदना है, एकदम चिकना सा बनाना है और नॉर्मल सा डो बनाना है, बहुत ज़्यादा नरम डो भी नहीं बनाएंगे और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं, नॉर्मल सा डो बनाना है और इसे हमने रख देना है। कम से कम इसे दस पंद्रह मिनट के लिए हमने रेस्ट देना है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए जो हमारी मार्जरीन है अच्छे से सेट हो गई है। आधे घंटे के लिए मैंने इसे रखा था क्योंकि मैं भी इसे इस्तेमाल करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने इसे ज़्यादा देर के लिए नहीं रखा है। और यहाँ पर मैंने देखिए इसे निकाल लिया है, ये अच्छे से सेट हो गई है। इसे पलट लेंगे तो मैं बताती हूँ, देखिए कितने अच्छे से ये ना जम गई है अच्छे से। तो मैं इसमें इसमें से आधा हिस्सा लूँगी यूज़ करने के लिए, तो क्योंकि मैंने यहाँ पर एक कप मैदे से ही बनाया है तो इसके लिए मैं यहाँ पर आधा इसका ले लूँगी, आधा हिस्सा यूज़ करूँगी। देखिए इस तरह से आधा कट करके ले लेना है। जितना हमारा मैदा होगा ना उतना ही हमने मार्जरीन का यूज़ करना है, ठीक है। तो इसे निकाल लेंगे और इसे निकाल कर मैं यूज़ करूँगी और जो बाकी का बचा हुआ है उसे उसी तरीके से रैप करके हमने फिर से रख देना है। उसी डब्बे में हम डाल कर रख देंगे और इस बार मैं इसे फ्रीज़र में रखने वाली हूँ। तो इसे फ्रीज़र में रखेंगे ना बहुत दिनों तक अच्छा रहेगा और बाद में इसका यूज़ हम कर सकते हैं। इसे आप puff pastry और बेकिंग में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे मार्जिन को निकाल लिया है, हल्का सा सख्त हो गया था तो इसे हाथों से इस तरह से सॉफ्ट कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए हमारा मैदा भी जो है इसे मैंने 10 मिनट के लिए रख दिया था, ये अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे हमने बोर्ड पर ले लेना है। थोड़ा पहले सूखा आटा लगाएंगे कि ये चिपके नहीं। नीचे से ऊपर से सब तरफ से हमने आटा लगा लेना है और फिर से हमने हाथों से ही मैं पहले इसे इस तरह से फैला लूँगी और फिर उसके बाद इसे हमने बेलना है। तो इसे किस तरीके से बेलना है मैं आपको बताती हूँ। तो पहले तो हम इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, फिर उसके बाद हमने क्या करना है, चारों जो चार हिस्से हैं चार कोने पर हमने इस तरह से बेलना है। बीच का हिस्सा हमने मोटा रखना है क्योंकि बीच के हिस्से में हम मार्जरीन रखने वाले हैं, तो बीच का हिस्सा हम मोटा रखेंगे और चारों साइड से हमने ना इस तरह से फैला लेना है। इस तरह से चौकोन हम बनाएंगे और बीच का हिस्सा थोड़ा सा मोटा रखेंगे। इस तरह से हमने करना है, ठीक है। तो मार्जरीन हम बीच में रखने वाले हैं, तो ये मार्जरीन जो है मेल्ट होकर बाहर नहीं आ जाए, इसलिए हम नीचे का हिस्सा और ऊपर का हिस्सा जो है मोटा रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए मोटा वाला हिस्सा है, इस पर हमने अपने मार्जरीन को रख लेना है। तो मार्जिन की जगह में आप है ना मस्का भी ले सकते हैं, बटर भी, लेकिन उससे इस तरह से अच्छा नहीं बनेगा जितना अच्छा मार्जिन से बनता है, क्योंकि जो बेकरी वाले होते हैं ना वो भी इसी तरीके से बनाते हैं। इसे हमने फोल्ड कर लेना है। तो देखिए जब हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे ना तो ऊपर का हिस्सा भी हमारा जो है मोटा हो जाएगा। तो नीचे का हिस्सा और ऊपर का हिस्सा इस तरीके से मोटा हो जाना चाहिए ताकि हम जब बेलें ना तो ये मार्जरीन जो है बाहर ना आए, और अगर बाहर आ गई भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उससे, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपने क्या करना है, हाथों से पहले से इस तरह से दबा दबा कर मार्जरीन को सब तरफ अंदर से फैला लेना है कि सब तरफ अच्छे से पहुंच जाए। और फिर उसके बाद सूखा आटा हम डालेंगे और इसे बेलेंगे। ज़रूरत पड़ी तो हम इस पर सूखा आटा डस्ट करते जाएंगे और बेलना है हमें। बहुत आसानी से बेलेगी ये, एकदम सॉफ्ट हो जाता है ये।
और इसके लिए आपने आटा भी थोड़ा सा देखिए सॉफ्ट हो गया है, तो जब हम बेलेंगे ना तो बहुत ही आसानी के साथ ये बेल जाएगा। हल्के हाथों से हमें बेलना है, वरना क्या होगा ना मार्जरीन बाहर निकल सकती है। तो यहाँ पर देखिए इसे बड़ा सा बेलना है। तो यहाँ पर मेरा जो बोर्ड है छोटा है, इसको है ना हमें बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा बड़ा बेलना होता है, उससे हमारी खारी जो लेयर्स है बहुत ही ज़्यादा बनती है। लेकिन ये जो हमारी मेरा बोर्ड है जो बहुत ही छोटा है, इसकी साइज़ का मैंने बेल दिया है और इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर लेना है। ठीक है, फोल्ड करने के बाद में क्या करेंगे, इसे हमने दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे। तो अभी गर्मी के सीज़न है इसलिए आपने इसे फ्रिज में रख दें कि मार्जरीन जो है अंदर वो मेल्ट ना हो और अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए मैंने इसे दस मिनट के लिए रखा था, तो फिर से हमें एक बार इसे बेलना है। तो फिर से ऊपर से आटा हम लगाएंगे, मैदा लगाएंगे और फिर से बेलेंगे। दोनों तरफ हमने मैदा लगाना है और फिर से बेलना है। बड़ी साइज़ का बेलना है और फिर से इसे हमने इस तरीके से रोल कर देना है। तो यहाँ पर जितना बेल सकती थी मैंने उतना बेला है बड़ा, और इसे हम फोल्ड कर देंगे। जितना हम इसका फोल्ड करेंगे ना उतनी ही इसके अंदर लेयर्स आएंगी खारी में। फिर से एक बार हमने इसे दस मिनट के लिए फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं रखना है, नीचे फ्रिज में रखना है। और इसे ढककर हम रख देंगे फ्रिज में। और देखिए मैंने इसे निकाल लिया है दस मिनट के बाद में। अब इसे हम आखिरी बार बेलेंगे। दो बार हमने इसे फ्रिज में रख दिया था दस दस मिनट के लिए, और ये तीसरी बार जब हम बेलेंगे ना तो ये आखिरी बार बेलेंगे और इस बार हम बेल कर खारी बनाएंगे। तो इसे बेल लेंगे। बेलने से पहले सूखा आटा लगा लेंगे। दोनों साइड उलट पलट के हमने सूखा आटा लगाना है। तो क्या होता है ना, मार्जिन जो होती है ना वो बाहर आने लगती है, तो सूखा आटा लगा लगा कर हम ना इसे बेल लेना है। अच्छे से बेलेंगे इसे, पतला सा बेलना है, लेकिन यहाँ पर मैं यहाँ पर इसे इतना ही बेल सकी हूँ। और इसे हमने फिर से एक बार फोल्ड करना है। ये लास्ट टाइम मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ। अब यहाँ पर मेरा बेकिंग ट्रे भी जो है छोटा है, इसलिए मैं पहले इसके हाफ पीस करूँगी, आधा आधा डिवाइड करूँगी इसे, और आधा मैं रख दूँगी, बाद में इसे बनाऊँगी और आधे का मैं पहले बना लूँगी। ठीक है, इसे मैं बाद में बनाऊँगी सेकेंड राउंड में। और यहाँ पर मैंने आधा ले लिया है और इसे अब मैं बेल लूँगी। इसे भी बेल लेना है हमें। सूखा आटा लगेगा तो लगाएंगे और इसे चौकोन शेप में बेल लेना है। अब यहाँ पर देखिए जो साइड्स है उसे हम हटा लेंगे कट करके। अब यहाँ पर इसे बीच में से मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। मैं यहाँ पर ट्रायंगल वाली खारी बना रही हूँ, जिस तरीके की मुंबई में मिलती है Shakkar Wali Khari. तो आप चाहे तो लंबाई में भी इसे कट कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ ऐसी वाली ट्रायंगल वाली ही खारी मिलती है जो कि बच्चों को बहुत ही पसंद आती है और बच्चों के साथ मुझे भी बहुत ही पसंद है। तो इस तरह से मैंने देखिए पहले निशान लगा लिया है और फिर से इस तरीके से कट कर लेना है। तो सारे ट्रायंगल्स हमें मिल जाएंगे और इस साइड्स को हम वेस्ट नहीं करेंगे, इसे भी हमने बेक कर लेना है। अब एक बेकिंग ट्रे ले लेंगे और इस पर मैंने इस तरह से बेकिंग पेपर रख दिया है। आप चाहे तो इसी तरह से बना सकते हैं, ये चिपकेगा नहीं क्योंकि इसमें हमने बहुत सारा घी यूज़ किया है, तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और इसे हमने इस तरीके से अरेंज कर लेना है।
सारा मैंने अरेंज कर लिया है। अब इस पर हमने क्या करना है, अंडे की एक अंडे को मैंने अच्छे से फेंट लिया था। एक ड्रॉप मैंने इसमें फूड कलर भी डाल दिया था जिससे अच्छा सा कलर आ गया इसका पीला सा। अब इसे हमने ब्रश करना है। इसे हम ऊपर की साइड पर ब्रश कर लेंगे और ऊपर से शक्कर डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर ऊपर से सफ़ेद वाले काले वाले तिल भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे Shakkar Wali Khari बना रही हूँ, तो ऊपर से मैंने सारे शक्कर डाल दी है। इसे बहुत ही क्रंची खारी बनेगी और बहुत ही टेस्टी भी बनेगी। तो ये देखिए मैंने इसे पूरे तीस मिनट के लिए बेक किया है। वन एटी डिग्रीज़ पर हमने दोनों रॉड को गर्म करके इसे इस तरीके से आधे घंटे के लिए हमने इसे बेक कर लेना है। ठीक है, तो इसी तरीके से ये अभी एक बार में हमारी बन गई है। अब दूसरे राउंड में भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। तो ये देखिए हमारी सारी खारी बनकर रेडी हो गई है और देखने में कितनी अच्छी लग रही है। ये बहुत ज़्यादा फूली नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही क्रंची बनी है। ये दुकान की खारी से अच्छी आपको ये लगेगी। आप इस तरीके से बना कर देखना। जो दुकान की आप लाते हैं ना तो उन लोग पता नहीं कैसा मार्जिन इसमें यूज़ करते हैं, जो कि हम जब खाते हैं ना तो ज़बान में थोड़ा सा चिपकता है। तो हम घर में बनाएंगे ना बहुत ही अच्छे तरीके से तो बहुत अच्छी खारी बनती है। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को ट्राई करना और पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना न्यू अपडेट्स के लिए। तो इसे बनाकर पूरी फैमिली के साथ चाय के साथ एंजॉय करें। मिलती है एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।